नमस्कार, स्वागत है आपका Dhobighat पर। मैं हूं Ashok Wankhade, फिर लाया हूं Khabar ke Piche ki Khabar. खबर यह है, हमारे देश की इनकम टैक्स विभाग ने फार्मा कंपनियों का ऑडिट करते हुए ऐसा कुछ किया कि देश को 55 करोड़ से भी ज्यादा का चूना लगाया। यह बात कोई ऐरा गैरा नहीं कह रहा है, मलिकार्जुन खरगे के नेतृत्व में बनी संसदीय कमेटी की रिपोर्ट ये बात कहती है। हमारे देश में डॉक्टरों को गिफ्ट देना गैरकानूनी है, लेकिन फार्मा कंपनियों ने डॉक्टरों को करोड़ों रुपए के गिफ्ट दिए और वो अपने यहाँ खर्चे में डाले, जिसको इनकम टैक्स ने मान भी लिया। संसदीय कमेटी ने जिन कंपनियों का ऑडिट देखा उसमें से ही ये समझ में आता है कि हमारे देश ने 55 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू खोया है। हमारे देश में फार्मा कंपनियां यानी दवाइयों की कंपनियां अपने रिप्रेजेंटेटिव डॉक्टर के पास भेजती है और उन्हें बहुत सारी गिफ्ट देती है, उन्हें बहुत सारा लालच देते हैं ताकि उस दवाई कंपनियों की दवाइयां डॉक्टर मरीजों के लिए लिखे। होना तो ये चाहिए कि हमारे doctors जेनरिक दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करें, लेकिन प्रिस्क्राइब होती है ब्रांड्स। वैसी ही दवाइयाँ किसी और कंपनी की भले ही सस्ती हो, लेकिन बीमार आदमी महंगी दवाई लेने के लिए मजबूर होता है। Khabar ke Piche ki Khabar यह है, हमारे देश में जब भी हम अच्छे कानून बनाते हैं तो हमेशा उसमें जाने का रास्ता भी निकाल लेते हैं। फार्मा कंपनियों का डॉक्टरों को गिफ्ट देना गैर कानूनी बनाने के पहले यदि डॉक्टरों के लिए जेनरिक दवाइयाँ लिखना या प्रिस्क्राइब करना अनिवार्य किया होता तो शायद कोई फार्मा कंपनी किसी डॉक्टर के दरवाजे पे खड़ी नहीं होती। सारे के सारे दवाइयों की दुकान पे बैठकर अपना माल ज़्यादा बिके इसकी चिंता करता। ऐसे में प्राइस वॉर होता, यानी कीमतों की लड़ाइयाँ होती, और कीमतें कम होने से हमारे यहाँ जो ग्राहक है, जो बीमार है, जो दवाइयाँ खरीदता है, उसे कोई राहत मिलती। लेकिन हमारे यहाँ टारगेट तो होता है गरीबों को राहत देने का, और कानून बनता है ऐसा जिससे दिखे कि गरीबों को राहत मिल रही है, लेकिन रास्ते इतने होते हैं कि जिसको जो काम करना होता है वो करते ही है। अब सवाल इन कंपनियों में है, क्या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट अपने अधिकारियों पे कोई कार्रवाई करेगा, या मेडिकल काउंसिल उन तमाम फार्मा कंपनियों पे कोई कार्रवाई करेगी? उन डॉक्टरों के क्या लाइसेंस निरस्त होंगे जिन्होंने दवाइयाँ कंपनी से रिश्वत ली है? मैं उसे रिश्वत इसलिए कहता हूं क्योंकि गिफ्ट के कोई मायने डॉक्टर के पास होते नहीं। यह है Khabar ke Piche ki Khabar. देखते रहिए Dhobighat.